बिहार में कुछ समय पहले तक सरकारी स्कूलों की कल्पना करने पर एक अलग ही तरह की तस्वीर उभरती थी, जहां मास्टर जी कुर्सी पर औंग रहे हैं और बच्चे क्लास में पढ़ाई के बजाय शोर मचा रहे हैं। किसी स्कूल में भैंसों का तबेला दिखता था तो किसी स्कूल के बाहर भूसों का ढेर दिखता था। लेकिन एक फिल्म आई थी, सिर्फ एक बंदा काफ़ी है। लेकिन जैसे ही शिक्षा विभाग में कड़क ias KK Pathak ने अपर मुख्य सचिव का जिम्मा संभाला, उन्होंने बदलाव शुरू कर दिया। उन्होंने इसकी शुरुआत ग्राउंड यानी जमीनी स्तर से की। पहले उन्होंने स्कूलों की व्यवस्था सुधारने पर ध्यान दिया। इसके बाद शिक्षकों को समय पर स्कूल आने और पढ़ाने का टास्क दिया। उनकी कड़ाई के आगे किसी की नहीं चली। अब KK Pathak ने कुछ टीचरों को एक नया मिशन दे दिया है। कुछ दिन पहले ही KK Pathak बेगूसराय के दौरे पर थे। इस दौरान रात में ही उन्होंने शिक्षकों की क्लास लगाई थी। यहां तक कहा था कि अगर टीचरों को गांव में पढ़ाना पसंद नहीं है तो ये नौकरी उनके लिए नहीं है, वो इसे तत्काल छोड़ दे। इसी कड़ी में KK Pathak बेगूसराय के एक स्कूल में पहुंचे, लेकिन इस दौरान वो गुस्से में आ गए। उन्होंने टीचरों को उनके कर्तव्य की याद दिलाई और कहा कि अगर वो पाँच-पाँच बच्चों को भी गोद ले ले तो इनका भविष्य संवर जाएगा। KK Pathak ने निरीक्षण के दौरान ही स्कूल में टीचरों से उनकी तादाद के बारे में पूछा। फिर उदाहरण देते हुए कहा कि अगर 20 टीचर है तो हर टीचर पाँच-पाँच बच्चों को गोद ले सकता है। गोद लेने का मतलब ये नहीं कि इन बच्चों की पढ़ाई की पूरी जिम्मेदारी उन शिक्षक पर होगी। इतना ही नहीं, रोष में भरे KK Pathak ने कहा कि यहाँ शिक्षकों की पूरी सेना है, तनख्वाह लेते हैं तो चालीस हजार करोड़ तक का बजट रहता है। मैं इसी स्कूल में चालीस उन छात्र को निकाल सकता हूं जो ठीक से सब्जेक्ट तक नहीं सुनते होंगे। गुस्सा तो तब आता है जब बच्चे किताब की एक लाइन भी नहीं पढ़ पाते। आखिर अब तक आप लोगों ने क्या किया है जो ये हाल है। ये सच है कि KK Pathak गुस्सैल है। गुस्से में कई बार वो अनगढ़ बातें भी बोल जाते हैं। इसके वीडियो भी वायरल हुए हैं। लेकिन गांधी मैदान में सीएम नीतीश के संबोधन के दौरान उनका नाम आते ही नवनियुक्त शिक्षकों ने ताली की गड़गड़ाहट से माहौल गुंजा दिया। हम KK Pathak की यूं ही तारीफ नहीं कर रहे, एक अकेला शख्स उस व्यवस्था को बदलने निकला है जो काफी समय से बदहाल था। इस पर ना किसी अफसर ने ध्यान दिया और ना ही किसी मंत्री ने, लेकिन एक बंदे ने दिखा दिया कि अगर खुद से ठान लिया जाए तो सिस्टम क्या, सिस्टम के अंदर तक घुसकर एक एक मशीन के पेच पुर्जे ठीक कर देंगे।